हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे हैं आप सब फ्रेंड? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज आप लोग थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि हम क्या बनाने वाले हैं या फिर क्या बनाने जा रहे हैं। तो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे मूली का पराठा और वो भी बहुत आसानी से। और इसकी विधि हम बताएंगे आपको, एकदम बिल्कुल आसान तरीका है, सिंपल, ना फटेगा और ना ही ये टूटेगा ना बिखरेगा। और इसकी विधि हम आज आपको बताएंगे ना, एकदम इजी और आसान तरीका है फ्रेंड। बहुत सारे पराठे हमने बनाए हैं। तो फ्रेंड, जिन्होंने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना फ्रेंड। तो फ्रेंड, ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर करना। जो लोग ये मूली पराठा झंझट समझते हैं बनाने में, बिल्कुल झंझट नहीं होगी, बहुत ही आसानी से बनेगा। बस तरीका अपना थोड़ा सा चेंज कर दीजिए, क्योंकि एक जैसे खा बनाते बनाते आप लोग ना ऊब गए हैं, तो आपके लिए इजी और आसान तरीका है। सबसे पहले फ्रेंड, मूली के पत्तों को अच्छे से वॉश करके कट कर लेना है एकदम बारीक। फिर मूली को जड़ को धुल के हल्के से ऊपर से उसको छील के थोड़ा सा और आपको घस लेना है उसको कद्दूकस में या फिर चौ जैसे मतलब जिसमें आपको सुविधा लगे, आपको ना इसी तरीके से उसको कद्दूकस कर लेना है और उसका सारा जूस कस के हाथ से दाब के निकाल लेना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है और इस आटे में मैंने अभी कुछ नहीं मिलाया है। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी पत्ते जो हमने मूली के पत्ते कट करके रखे थे। फिर ये इनका पानी मैं निचोड़ दी थी। मूली का जो ये जो मूली है ना, इसका पानी आपको निकाल देना है। फिर आपको ना उसमें ऐड करना है जीरा, और जीरा के बाद इसमें आ जाएगा फ्रेंड नमक। नमक स्वाद अनुसार डलिएगा और नमक डालने से पानी छोड़ता है। तो वो अभी आप लोग प्लीज़ वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए, हम बताएंगे क्या करना है जिससे ये बिल्कुल बेल मतलब बेलने में चिपके ना और ना ही हाथ में चिपके और बहुत ही आसान तरीके से बन जाए। ऐसा हम आपको आज ट्रिक बताएंगे। तो ये होम रेमेडी है, आप लोग किसी और को भी बता सकते हैं, किसी और के साथ भी शेयर कर सकते हैं अपनी वीडियो। तो फ्रेंड, आपको ना अच्छे से इसमें मैं डाली हूँ सिंपल जीरा, और क्योंकि बच्चे भी खा सकते हैं इसको, इसलिए मैं इसमें मिर्ची उर्ची नहीं ऐड की हूँ। आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। इसी तरीके से इसको खूब अच्छे से मिक्स करिए आटा, और उसके बाद ना आटा लगा के तैयार कर लीजिए। थोड़ा सा इसमें तेल लगा दीजिएगा। ये चीज़ यही आपको यही ट्रिप लगानी है, आपको ये दिमाग में ज़रूर बैठा लेना है। तो थोड़ा सा ना मोयन लगा के उसको अच्छे से मैं मतलब कि रोल कर दीजिएगा, तो आपका ये मोयन भी तैयार हो जाएगा और आपका चिपकेगा भी नहीं बिल्कुल। ये देखिए हमने बेला है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है फ्रेंड। और इसको चलिए तवे पे डाल के अब सेंक लेती हूँ, एकदम सेप में बनेगा। ये भी एक ट्रिप है, आप लोग प्लीज़ अपनाइए और एक बार करके देखिए, बहुत ही आसानी से देखिए पलट जाएगा। और इसमें ना आपको लगा देना है घी, और घी लगाने के बाद आपका पराठा हो गया तैयार। <clears throat> तो फ्रेंड ना आप लोग ऐसे ना बना के ना खिलाइए और कोई भी गेस्ट आएगा आपकी तारीफ़ करके ही जाएगा। ये मेरा सौ परसेंट वादा है आपसे। <laughs> और अब ना मैंने ढेर सारा बनाया था क्योंकि किसी को देना भी था ये। और सच्ची बता रही हूँ, घर के लिए थोड़ा सा बना था, बाकी पूरा बाहर के लिए बना था। और देखिए कितना अच्छा एकदम पूरा इतनी अच्छी अच्छी मतलब इसकी शेप आई है कि ना पूछिए आप लोगों से। तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और शेयर कर देना वीडियो। चैनल पे न्यू होना सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मैंने ना मूली के पराठे के ढेर लगा रही हूँ अभी अभी पूरा भर भर के मैंने डब्बा बनाया और पूरी भर भर के थाली बनाई, मैंने अकेले ही बनाया बहुत सारा। और ना सच्ची बताऊँ मैं कभी थकती नहीं हूँ कल, बट इतना सारा मैं बना दी मूली पराठा कि मैं थक भी गई थी और बहुत सारा काम रहता है। तो फ्रेंड इसको करने में बहुत मेहनत लगी है और प्लस मैंने बनाया भी है। और ना आप इसको हरी वाली चटनी से खाइए, हरी धनिया वाली चटनी से, या फिर आप इसको सॉस से खा सकते हैं या फिर चाय से खा सकते हैं। जल्दी मिलेंगे फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।